हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ITI exam तक में। दोस्तों, आज के डेट में जो यहाँ पर ITI fitter trade के सेकंड ईयर का पेपर हुआ है थ्योरी का, उसका जो है ओरिजिनल पेपर आ चुका है। कौन कौन से क्वेश्चन यहाँ पर पूछे गए हैं, वीडियो को अगर आप पूरा देखेंगे तो यहाँ पर जो है सभी क्वेश्चन आप सभी के लिए जो है मैं लेकर आ चुका हूँ। तो चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है आप सभी देख सकते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा गया था, कठोरीकृत स्टील और भारी स्टॉक हटाने के लिए किस प्रकार की अपघर्षक सामग्री का उपयोग जो है किया जाता है। यहाँ पर जो है किस सामग्री का यूज करते हैं, तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर था इसका option number A option correct था इसका, यानी कि यहाँ पर जो है सिलिकॉन कार्बाइड का यूज किया जाता है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। जो लोग एग्जाम दिए थे वे सभी जो है अपनी आंसर की यहाँ पर मिला सकते हैं। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पर 121 नंबर वाला क्वेश्चन पूछा गया था। यहाँ पर एक चित्र डायग्राम दिया गया था, तो गेज में जो है एक्स के रूप में जो है क्या चिन्हित किया गया है इसके बारे में पूछा गया है। तो यहाँ पर डायग्राम आप सभी देख सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर था वो था यहाँ पर बी वाला ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट था। ये जो है thread ring gauge no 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 गे गो का जो है ये चित्र होता है। तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का जो था ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, इस रिंच का जो है आप सभी को नाम बताना था। यहाँ पर एक रिंच दी गई थी, इसका जो है नाम यहाँ पर पूछा गया था। तो देखिए यहाँ पर जो करेक्ट आंसर था इसका वो था यहाँ पर ऑप्शन नंबर, यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो है बी ऑप्शन करेक्ट था। ये जो है हुक रिंच का जो है चिन्ह होता है, तो ये जो है बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 92 यहाँ पर पूछा गया था। तो देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन था, क्वेश्चन था स्टील में नॉर्मलाइजिंग प्रक्रिया जो है क्यों की जाती है। स्टील में नॉर्मलाइजिंग की प्रक्रिया जो है क्यों की जाती है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर था ऑप्शन नंबर सी था, स्ट्रेस और जो है स्ट्रेन को दूर करने के लिए इसकी प्रक्रिया की जाती है। तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का था ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए पूछा गया था तिरासी नंबर का क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आप सभी जो को जो है थर्ड सेमेस्टर वाले जो है निमी की पीडीएफ है उसमें जो है आप सभी को देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन था, इस गेज का जो है नाम बताना था। तो इस गेज का जो नाम होता है यहाँ पर करेक्ट आंसर था इसका ऑप्शन नंबर सी, सी जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर है। टेम्पर रिंग गेज का ये जो है चित्र है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था इस फाइल का जो है नाम बताना था। तो यहाँ पर जो है फाइल दी गई थी, तो यहाँ पर देख सकते हैं चित्र और इसका नाम पूछा गया था। तो करेक्ट आंसर इसका था ऑप्शन नंबर ए, ये जो है टिंकर की फाइल होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा गया था रेडियस और फिलेट गेज बनाने के लिए किस मटेरियल का यूज यहाँ पर किया जाता है। रेडियस और फिलेट गेज बनाने के लिए जो है किस मटेरियल का यूज करते हैं, तो बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट था, कठोर इस्पात का यूज यहाँ पर किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा गया था की वे टेपर का अनुपात जो है कितना होता है। की वे टेपर का अनुपात जो है कितना होता है, तो करेक्ट आंसर था डी ऑप्शन करेक्ट था, एक अनुपात एक सौ होता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा गया था 400 डिग्री सेल्सियस से नीचे के ताप पर कठोरीकृत स्टील को पुनः गर्म करके फिर ठंडा ठंडा करने के लिए किया गया ऊष्मा उपचार की प्रक्रिया का नाम पूछा गया था। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर था ऑप्शन नंबर सी, टेम्परिंग की प्रक्रिया होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा गया था स्लिप गेज को साफ करने के लिए किस मटेरियल का यूज करते हैं। तो स्लिप गेज को साफ करने के लिए जो है कार्बन टेट्राक्लोराइड का यूज किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, यहाँ पर पूछा गया था मशीनों के लिए फाउंडेशन बोल्ट जो है क्यों आवश्यक होता है। तो मशीनों के लिए जो फाउंडेशन बोल्ट होता है ये मशीन को जो है मजबूती से पक, पकड़े पकड़ बनाए रखने के लिए आवश्यक होता है। तो करेक्ट आंसर था ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट था। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया था। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन पूछा गया था सोल्यूबल तेल का रंग जो है कौन सा होता है जिसे पानी से मिलाया जाता है। तो करेक्ट आंसर इसका था ऑप्शन नंबर ए, सफ़ेद कलर का होता है। ये ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा गया था तेल का वह कौन सा गुण है जो आग पकड़ता है और लगातार जलती रहती है। कौन सा गुण होता है जो यहाँ पर जो है जल्दी से आग पकड़ लेता है और जलता रहता है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर था ऑप्शन नंबर बी था, फायर पॉइंट होता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन देखिए, यक्स के रूप में जो है चिन्हित भाग का नाम जो है बताना था। तो यहाँ पर देख सकते हैं, तो ये इसका नाम क्या होता है, आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, इसका नाम पूछा गया था। तो इसका नाम जो है क्या होता है, कपलिंग होता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा गया था, लंबी दूरी के लिए और बड़ी मात्रा में शक्ति संचरण के लिए किस प्रकार की ड्राइव का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर था ऑप्शन नंबर बी था, गियर ड्राइव का यहाँ पर यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर क्या पूछा गया था, यूनिवर्सल कपलिंग का उपयोग जो है कहाँ पर किया जाता है? यूनिवर्सल कपलिंग का यूज जो है कहाँ पर करते हैं? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर था ऑप्शन नंबर सी, ऑटोमोबाइल वाहन में इसका यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन था कैस्ट्राइट किस धातु से निकाला जाता है? जो कैस्ट्राइट होता है इसको जो है किस धातु से निकालते हैं? तो ये इसको जो है एल्युमिनियम से निकाला जाता है। तो करेक्ट आंसर इसका था ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया था? अगला क्वेश्चन पूछा गया था, उस मिश्र धातु का नाम क्या होता है जिसमें तांबा और जस्ता होता है? तो कौन सी मिश्र धातु होती है जिसमें तांबा और जस्ता होता है? तो इसका करेक्ट आंसर था ऑप्शन सी पीतल। पीतल जो है तांबा और जस्ता को मिलाकर बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन था यहाँ पर, फ्रिक्शन बियरिंग बनाने के लिए किस मिश्र धातु का उपयोग किया जाता है? तो फ्रिक्शन बियरिंग को बनाने के लिए जो है बेबिल बेबिट मेटल का यूज करते हैं। तो करेक्ट आंसर था ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था, कपलिंग का नाम आप सभी को बताना था। यहाँ पर कपलिंग दिया गया था, तो इसका नाम जो है क्या होता है यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर था इसका पैंतालीस नंबर का बी ऑप्शन करेक्ट था। इसको जो है प्लेट कपलिंग कहा जाता है। तो अभी तक जो है इतने ही क्वेश्चन हमें मिले हैं। जैसे ही और भी क्वेश्चन जो है मिलते हैं आप सभी के को यहाँ पर जो है बता दिया जाएगा। चैनल के साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर जो है सभी प्रीवियस पेपर और आप सभी को आईटीआई की अपडेट दी जाती हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching this video.